सिता राम जै राम जै जै राम तो भक्तो आपने थमलेल में देखा मैं किस बारे में आज बात करने वाला हूँ तो आपने सही देखा और आपकी कैसे भक्ती चल रही है और हन्मान भक्ती कैसे चल रही है और राम भक्ती कैसे चल रही है comment section में जरूर लिखना, थीक है, हां मैं इस बारे पर बात करना था कि जो वक्त, जो वक्त 100 बार हन्मान चलीजा कापाट किसी बिसेस कार्य के वज़े से नहीं कर पाते हैं उसके लिए मैं लेकर आया हूं जो भाई नहीं कर पाते हैं 100 बार हन्मान चलीजा कापाट तो उन भायों के लिए या भानों के लिए मैं करूँगा सव बार का पाट ठीक है तो आपको पाता ही होगा सव बार हनुमान चले सा पाट करने के बाद हनुमान जी कैसे भगतुक के पास दोड़े चले आते हैं उनको हर कारे को सिद्ध करते हैं तो भाई लोग मैं तो सव बार का पाट आपके लिए मैं करी दूंगा ठीक है तो उसके लिए पूजा करने की सामागरी और कुछ हमारे लिए फिस की जोड़े ताकि हम पांच घंटा लगता है मैक्सिमां पांच घंटा लगता है वाई लोग तो उसके लिए कुछ तो फिस चाहिए ठीक है जो भाई या जो वहन सव बार का अपने लिए खुद के लिए मेरे द्वारा सव बार का पाट कराना चाहते हैं तो हमारे कमेंट सेक्शन में अपना नंबर या हमसे संपर कर ठीक है हाँ एक बात और काना भोली गया था जो भाई को विश्वास नहीं है तो ठीक है देखो हनुमान जी की कसम खाकर बोलता हूँ अगर आप पैसे पेमेंट कर दिये जितना उसका फिस है फिस तो जुड़ने के बाद कमेंट सेक्शन में बात करने के बाद दिशाइड होगा हाँ तो फिस देने के बाद अगर आपको नहीं मतलब लगता है कि आपका पार्ट नहीं होगा तो देखिए हनुमान जी की कसम खाकर करता हूँ कि आपका पार्ट होगा और इसी चैनल पर लाइब दिखाये जाएगा अगर भी स्वास है तो हमसे जुड़े कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट कीजिए कि हमको पार्ट कराना आए और हम अपना नमबर दीजिए चाहे हम वहीं मतलब किसी तरह बताना है कमेंट सेक्शन में कि मतलब हमको पार्ट कराना है हनुमान जी का सौबार का उसके बाद हम आप किसे संपर कर लेंगे आपका रिप्लाई देंगे कमेंट का रिप्लाई तुरन देंगे ठीक है तो हम पर विसास करिए और आपने कारे को सीथ कराएं ठीक है जैसे राम